Hello and welcome back everyone. इस वीडियो में हम प्रीव्यू कर रहे हैं ICC women's cricket world cup का मैच नंबर नाइन, जो कि इंग्लैंड और साउथ अफ्रीका वुमेन्स के बीच खेला जाएगा शारजाह क्रिकेट स्टेडियम पे। मैच रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन और प्लेयर के डिटेल्स, स्टैट्स, सारी चीज़ें आपके साथ वीडियो में शेयर करने वाला हूँ। वीडियो को एंड तक पूरा बिना स्किप करे देखना है और वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगता है तो वीडियो को लाइक करना है और चैनल पे जो भी लोग न्यू विजिट कर रहे हो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे प्रेस करना। और एक ख़ास चीज़ ध्यान में रखना है, टेलीग्राम पे ज़रूर फॉलो करना है, फाइनल अपडेट और टीम आपको वहीं पे मिलने वाली है। सारी चीज़ें आपको सिर्फ और सिर्फ टेलीग्राम पे ही मिलेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हो। फ्री टीम्स आपको मिल जाती हैं, गिव अवे के रिजल्ट्स आपको वहाँ पे मिल जाते हैं और ऑलरेडी अनाउंस्ड है लास्ट जो गिव अवेस है। और साथ ही साथ जो है इस मैच में भी आपके लिए गिव अवे रखा गया है, तो गिव अवे में ज्वाइन करने के लिए आपको पहले तो वीडियो को लाइक करना है, देन उसके बाद चैनल को सब्सक्राइब करना है और कमेंट कर देना जो भी आप अपना कमेंट करना चाहते हो। देन आपको ज्वाइन करना है TELEGRAM CHANNEL पे, ये मस्ट है। आप टेलीग्राम पे जुड़ेंगे तभी आपको पता चलेगा कि विनर्स अनाउंस हो चुके हैं और जो आपके अगर नाम आते हैं तो ज़रूर आप वहाँ पे हमें कॉन्टैक्ट वगैरह भी कर सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, वहाँ से आप ज्वाइन कर लेना। वेन्यू स्टैट्स की बात करते हैं, चौदह मैचेस खेले गए हैं वेन्यू पे, आठ मैच जो है बैटिंग फर्स्ट ने जीते हैं और बैटिंग सेकंड ने छः मैचेस जीते हैं। बैटिंग फर्स्ट करना एक ऑप्टिमल चॉइस है इस वेन्यू पे और एक सौ पचास से नीचे ही मैक्सिमम टोटल्स जो है हमें देखने को मिल रहा है। रिसेंट जो चार मैचेस हुए हैं, पाँच अक्टूबर को दो मैच हुए थे, तीन अक्टूबर को दो मैचेस हुए थे और इन चारों मैचेस में स्कोर्स हमें बहुत मॉडरेट देखने को मिले हैं। एक सौ पंद्रह, एक सौ बीस के आसपास के ही टोटल्स हमें ज़्यादातर देखे हैं और चेस करने वाली टीम्स थोड़ा जो है स्ट्रगल कर रही हैं, ये चीज़ हमें काफ़ी हद तक देखने को मिला है। इंग्लैंड और बांग्लादेश वाले मैच में इंग्लैंड काफ़ी स्ट्रॉन्ग यूनिट थी, लेकिन सत्तानवे पे उनको जो है पे रोका, एक सौ अठारह ही डिफेंड कर रहे थे। और श्रीलंका ने तिरानवे बनाया था, ऑस्ट्रेलिया ने चेस कर लिया। भाई ऑस्ट्रेलिया है और ये टाइटल विनर कंटेंडर्स है, तो वो डेफिनेटली अलग ही उनका जो यहाँ पे अंदाज होता है खेलने का। और बांग्लादेश ने एक सौ उन्नीस बनाया था, स्कॉटलैंड को एक सौ तीन पे रोक लिया। ये भी काफ़ी लो स्कोरिंग मैच था और यहाँ पे डिफेंडिंग साइड ने मैच को विन किया। पाकिस्तान ने बनाया था एक सौ सोलह और श्रीलंका को पचासी पे रोक लिया, तो यहाँ पे भी काफ़ी लो स्कोरिंग इवेंट था और ये अगेन डिफेंडिंग साइड ने मैच को विन किया। तो चारों ही मैचेस से एक ही चीज़ सिमिलर नज़र आ रही है कि लो स्कोरिंग इवेंट्स हुए हैं और चेजिंग साइड थोड़ा स्ट्रगल की है, रिगार्डलेस ऑफ द फैक्ट कि वो कोई भी टीम हो, बस ऑस्ट्रेलिया छोड़ के बाकी सारी टीम्स ने लगभग लगभग स्ट्रगल ही किया है चेस करते हुए। और इवन बैटिंग फर्स्ट में भी जो है सभी टीम्स ने स्ट्रगल ज़रूर किया है। ऑल आउट वाली सिचुएशन तो हमेशा क्रिएट हो रही है और ओवरऑल स्पिनर्स का कंट्रीब्यूशन बहुत ही ज़्यादा है। और ये मैं जब भी वुमेंस के मैचेस को प्रीव्यू करता हूँ तो मैं हमेशा बोलता हूँ कि भाई वुमेंस के मैचेस में ना स्पिनर्स का रोल बिल्कुल डिफरेंट होता है। यहाँ पे आपको अठारह, उन्नीस, बीसवां ओवर जो है वो स्पिनर डालते हुए दिखता है, जो कि आपको मेंस क्रिकेट में बहुत ही रेयरली देखने को मिलता है कि कोई स्पिनर आपको अठारह, उन्नीस या बीसवां ओवर जो है डालता हुआ देखने को मिले, अनलेस कि जो है यहाँ पे विकेट बहुत ही ज़्यादा हेल्प कर रही हो स्पिनर्स को, तभी जो है यहाँ पे उनको बॉलिंग दी जाती है उस सिचुएशन में, वरना जो डेथ के ओवर्स होते हैं वो सारे के सारे पेसर्स ही बॉलिंग कराते हैं। लेकिन वुमेंस क्रिकेट में बिल्कुल डिफरेंट है, यहाँ पे पावर हिटिंग जो है उतनी ज़्यादा नहीं होती, तो इसी वजह से जानबूझ के जो है टीम्स जो है स्पिनर्स को ज़्यादा डलवाती है स्लॉग ओवर्स में, ताकि जो है जो टीम जो है अटैक करने की ट्राई करती है ना, तो उस चक्कर में पेस ना मिलने की वजह से जो है यहाँ पे बाउंड्री क्लियर करना उनके लिए मुश्किल हो जाता है, उसके चक्कर में उनको विकेट्स काफ़ी मिल जाते हैं। इसका जो यहाँ पे कतई मतलब नहीं है कि विकेट जो है यहाँ पे बहुत ज़्यादा टर्न कर रही है या बहुत ज़्यादा स्पिनर्स के लिए हेल्प है। ये प्योरली जो है कहीं ना कहीं आप कह सकते हो कि टैक्टिकल जो है विकेट्स होते हैं, क्योंकि डेथ में जो है स्पिनर्स को काफ़ी ज़्यादा अटैक करने के चक्कर में विकेट्स खो जाते हैं बैटर्स। इंग्लैंड की Playing11 को देख लेते हैं। माया बुशी और डैनी वायट ओपन करेंगे। दोनों की लास्ट इनिंग जो है बहुत अच्छी आई है, 23 बनाए थे बुशी ने और डैनी वायट ने 41 बनाए थे और दोनों का जो कंट्रीब्यूशन है टॉप ऑर्डर से बहुत अच्छा आया था। मसला आया था नीचे बैटिंग में, नेटली सीवर ऑल्सो बहुत जल्दी आउट हो गई थी, आने संग ही इनका जो है विकेट निकल गया और हेदर नाइट ने भी बहुत ज़्यादा कुछ किया नहीं, 6 रन बनाए और आउट हो गई थी। एलिस कैप्सी 9 रन एंड एमी जोन्स की बात करें तो उन्होंने 12 not out बनाए थे और ओवरऑल नीचे जो बैटर्स हैं उन्होंने भी बहुत ज़्यादा स्कोरिंग की नहीं थी। तो बस जो टॉप ऑर्डर का स्कोर था वही था, 118 आपने देखा रिसेंट मैच में स्कोर बनाया था इन्होंने और भाई बहुत ही छोटा टोटल था। और, और अगर नीचे देखो अगर बैटिंग होती है तो डेफिनेटली एमी जोन्स अगर वो ज़्यादा कुछ खेलने खेलने को मिलता है या पार्टनरशिप कोई लगाते साथ में तो उनका एक इनिंग अच्छा आ सकता था। और एलिस कैप्सी ऑल्सो थोड़ा मेरे को लगा था कि इनिशियल स्टार्ट अच्छा लिया था, then उसके बाद जो है फिर एक गलत शॉट सिलेक्शन, then उसके बाद सारी चीज़ें जो है पे इनके लिए फंबल होती गई और नीचे जो है बैटिंग ज़्यादा किसी ने अच्छा किया नहीं था। ये चीज़ लास्ट मैच में हमने नोटिस किया है। बॉलिंग से अगर आप देखो तो लिंसी स्मिथ ने काफ़ी इंप्रेस किया, उन्होंने जो है 2 विकेट निकाले। चार्ली डीन ऑल्सो इन्होंने डेथ में बॉलिंग करवाई और इन्होंने भी 2 विकेट निकाले। और उसके अलावा अगर आप सारे स्पिनर्स की अगर बात करें, एक्लेस्टन डेफिनेटली विकेट ना निकाले, लेकिन उन्होंने भाई काफ़ी क्रूशल बॉलिंग करवाई थी, इंपॉर्टेंट बॉलिंग थी उनकी भी, कंट्रीब्यूशन तो टीम के लिए काफ़ी अच्छा था। तो डेफिनेटली चारों spinners Charlie Dean, Ecclestone, Sarah Glenn and Linsey Smith चारों ने ही बहुत ही बेहतरीन बॉलिंग कराई थी और इस विकेट पे मैं ज़रूर मानता हूँ कि भाई ये क्रूशल अगेन होने वाले हैं। पेसर्स की बात करें, डैनी गिब्सन हो गई, नेटली सिवर ब्रंट हो गई। नेटली सिवर ब्रंट आपको पावर प्ले में ज़्यादा ऑपरेट करती दिखेंगी, डेथ में मे भी एक ओवर आ जाए, अठारहवां या उन्नीसवां ओवर डाल सकती हैं। लास्ट ओवर मोस्ट लाइकली जो है आपको चार्ली डीन या लिंसी स्मिथ ही बॉलिंग कराते दिख सकती हैं, जो कि लास्ट मैच में करा चुकी हैं लिंसी स्मिथ, तो डेफिनेटली डेथ में ये डालते दिख सकती हैं। एक्लेस्टन को डेथ में नहीं डलवाया, मिडिल में डलवाया, एक ओवर पावर प्ले में आया इनका, बाकी सारे ओवर्स इनके मिडिल में आए। तो क्या टीम अगेन यही जो है यहाँ पे स्ट्रैटेजी अपनाती है, देखने वाली बात है, क्योंकि आज के मैच में हमारी ये सीवीसी कंटेंडर भी होने वाली है। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट बन जाता है कि क्या ये डेथ में डालेंगी, अगर डाल रही हैं तो डेफिनेटली सीवीसी ऑप्शन बनेंगी, अगर नहीं डाल रही हैं तो फिर नहीं बनेंगी। ये चीज़ कहना थोड़ा मुश्किल है कि डेथ में आएगी या नहीं। वैसे तो देखो लास्ट वर्ल्ड कप तक भी और इवन जो अगर आप द हंड्रेड की भी उठा के देखते हो स्टैट्स तो ये डेथ में बॉलिंग कराती हैं और ये अक्सर डेथ में बॉलिंग कराते हुए काफ़ी ज़्यादा सक्सेसफुल भी रही हैं। लेकिन टीम लास्ट मैच में कुछ अलग ही इन्होंने जो यहाँ पे स्ट्रैटेजी अपनाई थी और क्या सेम स्ट्रैटेजी होगी मेरे को लगता है मोस्ट लाइकली वही होने वाली है, क्योंकि लिंसी स्मिथ काफ़ी प्राइम फॉर्म में चल रही हैं तो उनको ज़्यादा जो है पे डेथ में बॉलिंग कराना हो सकता है। एक ओवर आ जाए वैसे भी, क्योंकि चार्ली डीन ने लास्ट मैच में डाला था एक ओवर, तो उसकी जगह हो सकता है यहाँ पे एक्लिस्टन को बॉलिंग करवा ली जाए, तो पॉसिबिलिटी है इनका स्वैप हो सकता है। बाकी लिंसी स्मिथ का डेथ में बॉलिंग आना ये डेफिनेटली तय है और ये आने वाली है। अगर बेंच की बात करें, लॉरेन बेल है भाई, बहुत अच्छी पेसर है। अगर डैनी गिब्सन की जगह लॉरेन बेल खिलाना चाहते हैं तो खिला सकते हैं, लेकिन एक फिर जो है ऑलराउंडर वाला स्लॉट खत्म हो जाएगा, तो बैटिंग जो है यहाँ पे थोड़ी शॉर्ट हो जाएगी। अगर ये लोग बैटिंग जो है चार्ली डीन एक्लेस्टन को भी जो है बैटर नहीं मानते हैं तब तो लास्ट मैच को लास्ट मैच की बैटिंग को देख के मेरे को नहीं लग रहा कि भाई यहाँ पे बैटर को शॉर्ट करने की कोशिश करेंगे। हाँ डेफिनेटली हो सकता है एक और एक्स्ट्रा बैटर खिलवा लें सोफिया डंकली या जो है यहाँ पे बेस हीथ की जगह, बेस हीथ के तौर पे किसी एक जो है पे बॉलर की जगह, मोस्ट लाइकली डैनी गिब्सन की जगह ही खिलाया जा सकता है। पॉसिबिलिटी पूरी है कि इनकी जगह ही खिलाया जाए क्योंकि स्पिनर्स ज़्यादा क्रूशल है, तो यहाँ पे I think एक एक्स्ट्रा बैटर खिलाने में कोई दो राय नहीं है, खिलाए जा सकते हैं, पॉसिबिलिटी पूरी लगती है। और अगर चाहते हैं तो फ्रेया केम्प को खिला सकते हैं, फ्रेया केम्प भी बहुत अच्छी बैटर है कंपैरेटिवली। अगर आप डैनी गिब्सन की बात करें, डैनी गिब्सन टॉप ऑर्डर में अच्छा खेल लेती हैं, लेकिन नीचे फिनिशर के तौर पे उनका उतना एक्सपीरियंस नहीं है, तो मैं बोलूँगा फ्रेया केम्प एक ऑप्शन बन सकती है अगर टीम खिलाना चाहती है। तो चारों ऑप्शन जो मैंने यहाँ पे बेंच पर डाला है, चारों के चारों के इस मैच में खेलने के चांसेस ज़्यादा बनते हैं, लेकिन लास्ट मैच विन करके आ रहे हैं तो मोमेंटम काफ़ी ठीक है, तो मेरे को नहीं लग रहा कि बहुत ज़्यादा चेंजेस की सोचने वाले हैं अभी। साउथ अफ्रीका वुमेन की प्लेइंग इलेवन को देख लेता है, लॉरा वोल्फोर्ट ओपन करेंगी ताजमिन ब्रिट्स के साथ। दोनों की फॉर्म बहुत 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 एक्सेलेंट है। लास्ट मैच में जब प्रीव्यू किया था तब भी बोला था, आई थिंक मैंने जो है प्रीव्यू यहाँ पे नहीं किया, दूसरे चैनल पे किया था, तो वहाँ पे मैंने बताया ज़रूर था कि भाई ये दोनों के जो फॉर्म चल रही है ना वो कुछ अलग ही लेवल पे चल रही है। अगर आप यहाँ पे फिलहाल के जो स्कोर्स को देखते हैं आपको नहीं लगेगा कि इतना ज़्यादा इंप्रेसिव है, लेकिन आपने एक्चुअल मैचेस को देखा होगा ना तो आपको पता चलेगा ये जो आपको 20, 25, 52, 81 वाली इनिंग भी दिख रही है, इनमें जो क्लास इनिंग थी ताजमिन ब्रिट्स खास करके मेरे को इतना ज़्यादा इंप्रेस किया है। इन्होंने रिसेंट अगर एक डेढ़ साल का आप इनका रिकॉर्ड उठा के देखते हैं तो आपको पता चलेगा कि भाई ये प्लेयर ऐसी है जो एलिवेट होती गई है। ऐसा नहीं कि इन्होंने जो यहाँ पे इम्प्रूव नहीं किया, बहुत गजब इंप्रूवमेंट आया है और अलग ही टेम्परामेंट के साथ खेलती हैं। मेरे को तो बहुत ही ज़्यादा इनका स्टाइल बैटिंग का पसंद आता है, तो मैं डेफिनेटली बोलूँगा आपके लिए स्मॉल लीग में सीवीसी ऑप्शन के लिए कंटेंडर बनेंगी। इवन नेट टू हेड में भी रिकॉर्ड इनके बहुत अच्छे हैं, तो मैं वो चीज़ों को बैक करते हुए यही बोल रहा हूँ कि आप जो यहाँ पे सीवीसी अगर ट्राई करना चाहते हैं इवन स्मॉल लीग्स में आप ट्राई कर सकते हो। मार्जिन कैप और एनी बोश, एनी बोश आपके लिए एक ऑप्शनल चॉइस है, अगर आप लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, अगर छोड़ भी देंगे तो आपके लिए ज़्यादा दिक्कत में भी ना हो। आप मार्जिन कैप ज़रूर ले लेना क्योंकि भाई बैटर बॉलर दोनों हैं, तो आप ज़रूर रखो। फॉर्म जो देखो इनका और जो है I think आप नेटली सिवर ब्रंट, इन दोनों का आप फॉर्म मैच करके देखना जो आपको सही लग रहा है। मेरे को लगता है थोड़ा सिवर ब्रंट ज़्यादा बेहतर ऑप्शन है कैप्टन के लिए। वाइस कैप्टन आप चाहो तो मारिजन कैप बना सकते हो, लेकिन लोग जो है अक्सर लोग उल्टा कर रहे हैं, मारिजन कैप कैप्टन कर रहे हैं और जो है नेटली सिवर ब्रंट को वाइस कैप्टन कर रहे हैं। तो आप अपने हिसाब से अपना डिसीजन लेना जो आपको लगता है, स्टैट्स को मैच करना, then आप अपना डिसीजन खुद से बनाना और अपना ओपिनियन जो भी होगा, ठीक है। सुने लूस अभी फिलहाल एक दो ओवर बॉलिंग करवा रही हैं और एक प्रॉपर बैटर भी हैं, टीम की कैप्टन है, रह चुकी हैं, तो एक क्लास प्लेयर है, बड़ी लेगेसी इनके साथ रहती है। लेकिन एक चीज़ है कि इनकी बॉलिंग कंसिस्टेंसी वाला एक मामला हमेशा है। <clears throat> सॉरी, एक से दो ओवर तो ये डालेंगी डालेंगी वो तो चलो ठीक है, आपको वहाँ पे पता चल गया एक से दो ओवर आता है, लेकिन अभी इनकी बैटिंग का जो इशू है और साथ ही साथ बॉलिंग की जो कंसिस्टेंसी है, ये दोनों चीज़ को अगर आप जो यहाँ पे कॉन्टेक्स्ट में रख के देखते हैं तो फिर तो मैं बोलूँगा आपके लिए स्मॉल लीग का ऑप्शन नहीं बन रही है। आप ग्रैंड लीग में अगर ऑप्शनल है, अगर आप लेना चाहते हैं तो वहाँ पे पिक कर सकते हो। क्लोई ट्रियॉन स्मॉल लीग के लिए भी ऑप्शन आपके लिए बनेंगी, हालांकि इनका भी जो बॉलिंग फॉर्म है उतना अच्छा नहीं है। इवन कैरेबियन प्रीमियर लीग में खेली, वहाँ पे भी इन्होंने बहुत अच्छा कुछ किया नहीं था। हाँ, ठीक ठाक काम किया था, काम चलाने लायक जो यहाँ पे इनिंग्स वगैरह आ गई थी, बैटिंग से इन्होंने ठीक ठाक वहाँ पे टीम को कंट्रीब्यूट किया था, लेकिन बॉलिंग से जो इनका मेन वेपन है वहाँ पे इन्होंने ज़्यादा अच्छा फॉर्म अभी रिसेंट में रखा नहीं है। आ, लेकिन फिर भी मैं बोलूँगा स्मॉल लीग के लिए अच्छे ऑप्शन बनेंगे, आप ले लेना, क्योंकि इंग्लैंड के प्लेयर, इंग्लिश प्लेयर के अगेंस्ट में इनको खेल के काफ़ी एक्सपीरियंस है, तो आप द हंड्रेड वगैरह में भी इनका परफॉर्मेंस देखे होंगे, काफ़ी अच्छा जो है इनका मैचअप वगैरह बनते हैं इंग्लिश प्लेयर के अगेंस्ट में। तो मैं इसी वजह से इनकी बॉलिंग को आज इस मैच में क्रूशल समझ रहा हूँ, आप इनको अपनी टीम में ज़रूर रखना स्मॉल लीग में। निडाइन डी क्लर्क आपके लिए एक ऑप्शन बनेंगे, डेथ में डाल रही हैं तो भाई एक प्रॉपर ऑप्शन आपके लिए बॉलर का बनती है। अगर आप पेसर को ही रखना चाहते हो साउथ अफ्रीका की तरफ से, पहला ऑप्शन तो आपके लिए मार्जिन कैप रहेंगी, देन आप जो है यहाँ पे सेकंड ऑप्शन में निडाइन डी क्लर्क को रख सकते हो, लेकिन इनका भी फॉर्म वाला थोड़ा जो है यहाँ पे मसला रह जाता है। और नीचे डायरेक्शन है, डायरेक्शन भाई एक ऑप्शनल, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ऑप्शनल प्लेयर है। अभी इनका बैटिंग बॉलिंग कोई गारंटी नहीं है कहाँ पे करेंगी, बॉलिंग कराएंगी तो भी कितने कराएंगी ये भी कहना मुश्किल है। बाकी तो बॉलिंग का मैं बोल ही नहीं सकता, लेकिन बैटिंग भी, बैटिंग ऑर्डर क्या होने वाली है ये भी कह पाना थोड़ा मुश्किल है। तो सिनोलू जोफ्ता और साथ में जो यहाँ पे एनी डायरेक्शन, इन दोनों का जो यहाँ पे आप जो है अपने हिसाब से डिसीजन लेना। मैं तो बोलूँगा अवॉइड ही करो तो बेहतर हो सकता है। नॉन कुरुलू को मलाबा लास्ट मैच में चार विकेट निकालना है, काफ़ी एक्सीलेंट बॉलिंग और डेथ में बॉलिंग करा रही है। और देखो अक्सर मैं बोला डेथ में जो है स्पिनर्स के साथ ही डलवाते हैं टीम, और इनके पास इतने ज़्यादा क्लास स्पिनर्स नहीं है, तो नॉन कुरुलू को मलाबा इनकी एक काफ़ी प्राइमरी जो है स्पिन ऑप्शन बन जाती है। अगर आप ट्रोयन को हटा देते हो मतलब कॉन्टेस्ट से, तो आप यहाँ पे मलाबा के अलावा ज़्यादा ऑप्शंस जो है स्पिन में नहीं देखोगे। अगर बेंच पे भी आप देखते हो ना, एक नायडू करके आपको प्लेयर दिख रही है, उसके अलावा कोई भी स्पिनर नहीं है बेंच, मतलब बेंच पे अगर आप देखते हो तो।
तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ यहाँ पे ऑप्शंस बहुत लिमिटेड है, इसलिए मलाबा का जो रोल है वो बहुत ज़्यादा, पूरे टूर्नामेंट की बात कर रहा हूँ, बहुत ज़्यादा क्रूशल होने वाला है। और मलाबा को अक्सर जो है यहाँ पे क्रूशल ओवर्स में डालते आप देखेंगे, और वहाँ पे इसीलिए मैं बोल रहा हूँ विकेट्स भी ये निकाल सकती हैं इस पूरे टूर्नामेंट में। तो इनके ऊपर ज़रूर खास नज़र बनाए रखना और हर मैच में आपको इनको मैक्सिमम कोशिश करना है कि पिक करना है टीम में, ओके। और आयुबंगा खाका आपको देखने को मिलेंगी, इनका बैटिंग फॉर्म सॉरी जो बॉलिंग फॉर्म है वो थोड़ा कंसर्न है। हालांकि पाँच विकेट आपको रिसेंट दो मैचेस में दिख जाएंगे, लेकिन ये कंसिस्टेंसी वाला मामला हमेशा से इनके साथ रहा है, बहुत ज़्यादा कंसिस्टेंट नहीं है। इनकी जगह अगर मैं जो यहाँ पे सेकुकुने को खेलते देखूं तो मैं उनको ज़्यादा प्रेफर करूंगा, क्योंकि वो एक कंसिस्टेंट बॉलर है, एटलीस्ट एक विकेट का सर्टिनिटी उनके साथ हमेशा रहता है, तो आप उनको पिक कर सकते हो ज़्यादा श्योर होके अगर आप पिक करना चाहते हो। बाकी तो देखो इनकी भी Playing11 में मेरे को नहीं लग रहा कोई चेंज होने वाला है। बैटिंग कंपैरिजन अगर दोनों टीम का करें तो मेरे को लगता है साउथ अफ्रीका की बैटिंग अभी फॉर्म के बेसिस पे थोड़ा ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। आप अगर वोल्वोट और ताजमिन ब्रिट्स के दोनों के ही फॉर्म की अगर बात कर लें तब भी वो काफ़ी है। और एनी के बोश भी जो है नीचे आती हैं one down sorry two down पे, और सुने लूस का भी बैटिंग आप जो है पे कहीं ना कहीं इग्नोर नहीं कर सकते। तो बैटिंग से मेरे को लग रहा है हल्का बेहतर है साउथ अफ्रीका। और बॉलिंग के बेसिस पे आप देखो तो इंग्लैंड डेफिनेटली वहाँ पे काफ़ी हद तक बाजी मारता है। तो मैं बोलूँगा फिर भी ओवरऑल अगर आप दोनों चीज़ को जो है पे मर्ज करके भी देखते हो तब भी इंग्लैंड ओवरऑल एक काफ़ी जो है पे कॉम्पैक्ट और जो है पे फुल पैकेज नज़र आता है। हेड टू हेड चौबीस मैचेस खेले गए हैं, इंग्लैंड ने जीते उन्नीस, तो यहाँ पे काफ़ी क्लियर कट जो है इंग्लैंड का विक्ट्री आपको देखने को मिल रहा है। रिसेंट तीन हेड टू हेड मैचेस को मैंने यहाँ पे मेंशन किया। केप टाउन साउथ अफ्रीका में मैच हुआ था ट्वेंटी फोर्थ फरवरी दो हज़ार तेईस का, इसमें साउथ अफ्रीका ने एक सौ चौंसठ बनाया था, इंग्लैंड ने एक सौ अट्ठावन बनाया और चेज नहीं हो पाया, सिर्फ छः रन में जो है यहाँ पे चूक गए थे। लॉरा वोल्फोर्ट और ताजमिन ब्रिट्स अगेन इस मैच में पहला इनिंग खेलते हुए इनका इनिंग आप देखो, अगेन मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि पुरानी इनिंग्स भी आप देखोगे तब पता चलेगा। तो इन्होंने पहला बैटिंग में भी रन्स बनाए हुए हैं, मार्जिन कैप के भी सत्ताईस है, आयुबंगा खाका के चार विकेट जो आपको दिख रहा है वो इस मैच में आए थे, और निडैंडी क्लर्क का एक विकेट एंड डैनी वायट के चौंतीस चेस करते समय सोफिया डंकली जो है यहाँ पे ब्राउन उन्होंने अट्ठाईस बनाया है, और नेटली सिवर ब्रंट के चालीस एंड हैदर नाइट के इकतीस, लॉरेन बेल और एक्लेस्टन के भी आपको विकेट्स देखने को इस मैच में मिल जाएंगे। बर्मिंघम और डर्बी के दो मैचेस हैं जो इंग्लैंड का होम वेन्यू है, वहां पे मैचेस हुए हैं। 2022 के मैचेस हैं ये, और दोनों ही मैच में इंग्लैंड ने बैटिंग फर्स्ट किया और दोनों ही मैचेस में इंग्लैंड ने डिफेंड करके मैच को विन किया। तो रिसेंट तीन हेड टू हेड मैचेस में डिफेंडिंग साइड ने मैच को विन किया है, ये एक कॉमन पैटर्न है। और अगर आप देखते हो तैज़मिन ब्रिट्स और Laura Wolvaardt consistent performer across the board, सभी जगह इनका नाम दिख रहा है। एक जगह बस लॉरा वोल्फोर्ट नहीं है, बाकी तो दो स्कोर कार्ड में तो आपको वो दिख रही है, और तैज़मिन ब्रिट्स तीनों ही स्कोर कार्ड में आपको काफ़ी इंप्रेसिव फिगर्स के साथ दिख रही है। तो आप तैज़मिन ब्रिट्स बिल्कुल इग्नोर नहीं करना, स्मॉल लीग में तो भाई किसी ही हालत में आपको इनको छोड़ छोड़ के नहीं जाना, हर टीम में आपको इनको रखना ही रखना है। टीम की बात करें, फिलहाल ये मेरी टीम होने वाली है। मैंने एमी जोन्स को विकेट कीपर रखा है, अब यहाँ पे जोफ्ता लेने का ऑप्शन बनता नहीं है तो इसलिए मैंने उनको छोड़ने का डिसीजन लिया है और मैं लूंगा भी नहीं मोस्ट लाइकली। सारे ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन में भी मेरे एमी जोन्स ही होने वाली हैं।
डैनी वायट मैंने लिया हुआ है, लॉरा वॉलफोर्ट और ताजमिन ब्रिट्स काफ़ी हॉट फॉर्म में चल रही हैं तो इनको मैंने लिया है। आप बूशे भी पिक करना चाहते हो पिक कर सकते हो, लेकिन मैं बोलूँगा ज़्यादा बॉलिंग के ऊपर फोकस करना। क्लोई ट्रियन अभी फिलहाल के लिए मैंने ड्राफ्ट तो किया है, हो सकता है मैं अपनी टीम में हटा के कुछ एक्स्ट्रा बॉलर वगैरह ट्राई कर लूँ, तो मोस्ट लाइकली हो सकता है मैं वही करूँगा। मैं क्लोई ट्रियन को हटा दूंगा तो मैं यहाँ पे एक एक्स्ट्रा बॉलर भी पिक कर सकता हूँ, या इवन एक एक्स्ट्रा बैटर भी अगर आप एक प्रॉपर पिक करना चाहते हैं तो पिक कर सकते हो। निडाइन डी क्लार्क का भी ऑप्शन आपके पास ऑलराउंडर में है, अगर आप वो पिक करना चाहते हो तो भी कर सकते हो। आपके पास ऑप्शंस तो काफ़ी सारे हैं, देखना पड़ेगा आप कैसा डिसीजन लेते हो। मैं यहाँ पे नेट सीवर को कैप्टन किया हूँ, वाइस कैप्टन मैंने मारिजन कैप को किया है। जैसे मैं बोला मेरे को लग रहा है यही सेफ है तो इसलिए मैंने इनको किया है। अभी डीन एक्लेस्टन और लिंसी स्मिथ का भी आपके पास ऑप्शन है। लिंसी स्मिथ खास करके काफ़ी पोटेंशियल है, ग्रैंड लीग में ज़रूर सीवीसी बना के ट्राई करें, अच्छा ऑप्शन आपके लिए बन सकता है। एक्लेस्टन काफ़ी सारे लोग बनाएंगे, लेकिन लिंसी स्मिथ और ताजमिन ब्रिट्स ये दो ऑप्शन मैं आपको ग्रैंड लीग में दे रहा हूँ, सीवीसी बना के ज़रूर ट्राई करना। फिलहाल ये मेरी टीम है, इसमें कोई भी अपडेट होगा, चेंज होगा, सारी चीज़ें आपको मिलेंगी टेलीग्राम पे, और जो गिव अवे का रिजल्ट है वो भी आपको मिलेगा सिर्फ और सिर्फ टेलीग्राम पे। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहाँ से पहुँच जाना, कहीं और से नहीं ज्वाइन करना, डिस्क्रिप्शन की लिंक से ही जाना है और आपको पहुँच जाना है हमारे TELEGRAM CHANNEL पे। फाइनल अपडेट आपको वहीं पे मिलेगी और फ्री टीम्स मिलेंगी सारी स्पोर्ट्स की, तो आप जो है पे काफ़ी विनिंग्स कर सकते हो। तो जाइए टेलीग्राम पे ज़रूर ज्वाइन कर लेना, और वीडियो पसंद आए लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। दैट्स ऑल, इस वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में और कुछ न्यू अपडेट्स के साथ।